Hi everyone, so welcome back to this video. तो अब डिस्कस करते हैं यार, कंटिन्यूसली पूरे लेक्चर्स मिलने वाले हैं आप लोगों को Object Oriented Programming के अंदर, ठीक है। ओ ओ पी एम जिसको कहते हैं, ओ ओ पी एम कह सकते हैं मेथडोलॉजी, ठीक है, या फिर ऊप्स, ठीक है, ओ पी एस। तो अब समझते हैं ये क्या चीज़ है, इसके अंदर अपने को पढ़ना क्या है, ठीक है। तो भैया इसके अंदर अपने को दो बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ के बारे में पता होना चाहिए, क्लास क्या होती है और ऑब्जेक्ट्स क्या होती है। देन इसके बारे में अपन पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, एक एक चीज़ समझेंगे, आप लोगों को समझाएंगे हर एक चीज़। उसके बाद जो फोर पिलर्स हैं Object Oriented Programming के, inheritance, encapsulation, abstractions and polymorphism, ठीक है, उनके बारे में भी लेटर ऑन पूरा कंप्लीट डिस्कशन करेंगे। सब चीज़ आपको free on cost true engineer channel में सब चीज़ मिलने वाला है। ओके, सो डिस्कस करते हैं। Object Oriented Programming एक क्या है, पैराडाइम है फॉर डिज़ाइनिंग अ प्रोग्राम, ठीक है। प्रोग्राम को डिज़ाइन करने के लिए हम इस Object Oriented Programming concept को पढ़ते हैं, जो एक मेथडोलॉजी है, मेथडोलॉजी है या पैराडाइम है या फिर एक कॉन्सेप्ट है, है ना, जो यूज़ करता है क्लास और ऑब्जेक्ट्स के बिहाफ पे। अब क्लास क्या होती है भैया, ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, हमें ये बताओ। दो सेकंड रुको, बस दो सेकंड, देन हम इस पर डिस्कस करते हैं, ठीक है। It simplifies the software development and maintenance the providing concepts. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, Object Oriented Programming का हम दो बिहाफ पे वर्क करते हैं। पहला तो कि जो हमारा कोड है वो भाई नाइस वर्किंग होनी चाहिए, कोड नीट एंड क्लीन दिखना चाहिए। दूसरा कोड मतलब पहला चीज़ ये है ना, कोड रीडेबल होना चाहिए, है ना, और तरीके से लिखा होना चाहिए। ओके, दूसरा ये है कि जो बाहर का बंदा है वो अपने कोड को एक्सेस ना कर सके, तो कोड में कई कई जगह पे अपनी प्राइवेसी मेंटेन होनी चाहिए। तो हम ये दोनों चीज़ें with the help of object oriented programming concept maintain कर सकते हैं बड़ी आसान तरीके से, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोग समझदार हो, समझ गए होंगे। इतना जो जो मैं बोल रहा हूँ बस वो वो समझते चलो, गारंटी है आप लोगों का Object Oriented Programming इतना स्ट्रॉन्ग करवा दूंगा मैं, वो सब मेरे ऊपर छोड़ दो, बस समझते चलो सब चीज़, ठीक है। समझ गए। पहला पॉइंट क्या है कि भैया अपना कोड नीट एंड क्लीन और अपना जो वर्किंग है वो अच्छी होनी चाहिए, इसीलिए हम यहाँ पे Object Oriented Programming का समझते हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट। दूसरी चीज़ ये है कि अपना कोड नीट एंड क्लीन हो गया, इजी टू यूज़ हो गया, है ना, हर एक बंदा समझ रहा है उसको। अपने को ये चाहिए कि कोई थर्ड पर्सन आके अपना कोड चेंज ना कर सके जहाँ पे अपन ने अच्छे कंस्ट्रेंट्स लगाए हुए हैं। कंस्ट्रेंट्स मतलब समझेंगे आगे चल के, सब समझेंगे एक एक करके। मतलब कि कोई थर्ड पर्सन आके अपना कोड चेंज ना कर सके, ठीक है। जहाँ पे अपन ने वैल्यू दी है कि भैया अपने अमाउंट है बैंक में, उसमें मेरे पास बारह हज़ार रुपये पड़े हैं, सपोज दैट कोई आके इसको बारह रुपये कर दे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो प्राइवेट, जिसमें प्राइवेसी मेंटेन होनी चाहिए, उसको कोई रीडेबल रखे बट राइटेबल ना रखे, समझ रहे हो। रीड कर सकता है बंदा हर एक, बट उसमें राइट ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकता, या फिर उसमें थोड़े से कंस्ट्रेंट्स अपन ने और ऐड कर दिए कि ये ना कर सके वो ना कर सके। तो सेकंड चीज़ यही है कि प्राइवेसी मेंटेन होने के लिए हम Object Oriented Programming concept पढ़ते हैं, ठीक है।
अब आपके कॉलेजेस में हो सकता है सी प्लस प्लस से ओ ओ पी एम करवा दिया हो या किसी ने, या फिर जावा से करवा दिया हो। बहुत ही रेयर चांस में होता है कि कोई पाइथन से ओ ओ पी एम करवा रहा हो, ठीक है, क्योंकि समझेंगे इसके बारे में अपन आगे अलग से वीडियो में समझेंगे, पर मोस्ट प्रोबेबली ज़्यादा काम आपका सी प्लस प्लस होगा या जावा में होगी। मैं कहता हूँ भैया Object Oriented Programming सेम है, सिमिलर है दोनों में, ठीक है। सी प्लस प्लस में भी आप यही कॉन्सेप्ट पढ़ोगे, जावा के भी कॉन्सेप्ट यही होते हैं, थोड़े से लिटिल बिट डिफरेंस हो जाएगा तो हो जाएगा, वो हम बाद में बता देंगे। तो अपन बिहाफ पे चलेंगे सी प्लस प्लस के, और कोई ऐसा कुछ नहीं कि जावा जिसको आती है तो भैया सी प्लस प्लस, अरे कुछ नहीं होता भाई। Object Oriented Programming और D S A, data structures and algorithm, आप भले सी प्लस प्लस से कर रहे हो, भले आप जावा से कर रहे हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। समझदार हो, आपको दोनों लैंग्वेज के बारे में अच्छे से नीड होनी चाहिए, पता होना चाहिए सब चीज़ क्या होती है, किस तरीके से वर्क करती है। बाकी आप O O P M, object oriented programming बारे में कैसा समझते हो या डी एस ए के बारे में आप किस तरीके से कर रहे हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप सी प्लस प्लस को फॉलो कर रहे हो या जावा को फॉलो कर रहे हो, ठीक है। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ आपको, ठीक है, समझ जाओगे आप, आप चाहे सी प्लस प्लस चाहे जावा, कोई भी, ठीक है, भले डी एस ए हो या Object Oriented Programming हो। अब मेरे ख्याल से इतना क्लियर सभी को हो गया होगा। अब अपन ने दो चीज़ें बात करी इसके अंदर, क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स। क्लासेस क्या होता है यार, हमें ये समझ में नहीं आया भैया, हमने पचासों वीडियो देख रखी हैं, पचासों लोगों ने पढ़ाया, बट हमें अभी तक ये क्लियर नहीं हो रहा क्लासेस क्या है, ऑब्जेक्ट्स क्या है। तरीके से बताओ, शुद्ध हिंदी में बताओ। अब समझते हैं क्लासेस, ठीक है। बाकी ये जो क्लासेस और ऑब्जेक्ट आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, रिमेनिंग आने वाली लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे, जो सब आपको true Engineer में हम आपको प्रोवाइड करेंगे। क्लासेस क्या होती है भैया वो समझाओ। जैसे सपोज that मैंने एक एरे बनाया, सॉरी एक वेरिएबल बनाया ए नाम का, ठीक है। अभी हम उसमें कोई वैल्यू नहीं डाल रहे, गार्बेज बाय डिफ़ॉल्ट अपने को मिल जाएगी, ठीक है। मैं चाहता हूँ इसका डेटा टाइप इंटीजर रखना, वेरिएबल का नाम मैंने ए रखा, ओके। मैंने क्या बोला, मैं सी प्लस प्लस से फॉलो करूँगा, आप चाहो तो जावा से भी कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, सिंपल कॉन्सेप्ट सीखना है अपने अपने को। अगर कोई वेरिएबल डिफाइन करना है भैया हम इसी तरीके से करते हैं, ठीक है। सी प्लस प्लस या जावा के अंदर इंट लिखेंगे, मतलब डेटा टाइप लिखेंगे, उसका नाम लिख देंगे। अब हम चाहते हैं कि हमारे पास एक ऐसा वेरिएबल बने जो कि डिफाइन ही ना हो। जैसे अपने को पता है ना कि कोई भी लैंग्वेज के अंदर पाँच सात वेरिएबल के टाइप्स, डेटा टाइप्स पॉसिबल हैं, जैसे इंटीजर हो गया, कैरेक्टर हो गया, स्ट्रिंग हो गई, फ्लोट हो गया, डबल हो गया। बट अपन चाह रहे हैं इनके अलावा जो बने हुए हैं हम उनके अलावा किसी और चीज़ का यूज़ करें जो हम खुद से डिफाइन कर रहे हों। जैसे मैं चाह रहा हूँ कि जैसे इंटीजर स्पेसिफाइड रहता है चार बाइट, नए कंपाइलर की बात करें सिक्सटी फोर बिट, ठीक है। कैरेक्टर सी प्लस प्लस में बात करूँ तो वन बाइट, जावा में करूँ तो टू बाइट, ठीक है। अब मैं बाकी बात करूँगा स्ट्रिंग, डबल, फ्लोट, वो तो सभी को पता है रेंज क्या क्या है और कितना स्टोरेज लेता है, ठीक है। मैं अब उनकी बात नहीं कर रहा। सपोज इंटीजर चल रहा है, फोर बाइट चल रही है इंटीजर के लिए।
है ना। अब मैं चाह रहा हूँ कि भैया एक ऐसा डेटा टाइप मैं खुद से डिज़ाइन करूँ, मैं खुद से करना चाह रहा हूँ। मैं ये नहीं बोला कि वो इंटीजर होना चाहिए, कैरेक्टर होना चाहिए, स्ट्रिंग होना चाहिए, डबल होना चाहिए, बूलियन होना चाहिए या फिर फ्लोट होना चाहिए, मैं ये कह ही नहीं रहा ना इंटीजर होना नहीं। अपन ने समझा कि इंटीजर चार बाइट का होता है, बट मैं चाह रहा हूँ कि मेरा एक कोड हो जिसमें कम से कम अस्सी बाइट यूज़ हो रहा हो, समझ रहे हो। मैं एक ऐसा डेटा टाइप बनाना चाह रहा हूँ जहाँ अस्सी हो रहा हो, सौ हो रहा हो, खुद से बनाना चाह रहा हूँ शॉर्ट सिंपल वे में। तो हम यूज़ करेंगे क्लास। बहुत ही सिंपल बता रहा हूँ मैं, ठीक है। अभी डेफिनेशन में गए नहीं है, अभी कॉन्सेप्ट पे जा रहे हैं अपन। अपन अपने को कोई जल्दबाजी नहीं है, अपन पूरा सीखेंगे, ए टू जेड सीखेंगे, ठीक है। प्लेसमेंट भी यहीं से होगा, इंजीनियरिंग सारे एग्जाम यहीं से होंगे। ये सारे लेक्चर भैया true Engineer के भैया ने ऐसे स्पेसिफाइड पढ़ाया है कि शायद ही कोई पढ़ाएगा, ठीक है। और सब चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कुछ नहीं है, काम है आपका बस पढ़ना, डेडिकेटेडली फॉलो करना। अब ध्यान से समझते हैं, अपने को पता है कि भैया इंटीजर स्पेसिफाइड है फोर बाइट्स के लिए, ठीक है। नए कंपाइलर की बात हो रही है, पुराने की नहीं कह रहा है मैं, टू बाइट लेता था पुराने वाले में, थर्टी टू बिट की नहीं चल रही, सिक्सटी फोर की चल रही है, आजकल सारे कंप्यूटर में सिक्सटी फोर चल रहा है। Okay, let suppose integer four byte वो लेता ही है, जो कि कैरेक्टर सी प्लस प्लस में वन ले रहा है, जावा में टू ले रहा है, है ना। फिर अपन फ्लोट डबल उनकी बात करेंगे तो उनके कुछ कुछ रेंजेस हैं, वो पता है अपने को, अब अपन समझ गए। बट अपने को अब ऐसा डेटा टाइप बनाना है जो कि इन सबसे हटके हो। हमें भैया ना इंटीजर चाहिए, हमें भैया ना कैरेक्टर चाहिए, हमें भैया ना डबल चाहिए, ना फ्लोट चाहिए, ना बूलियन चाहिए, ना कुछ चाहिए, ना फलाना चाहिए, ना ढमकाना चाहिए। ये तो इनबिल्ट हो गया ना। इनबिल्ट मतलब जो कि लैंग्वेज, जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, सी प्लस प्लस हो गई, जावा हो गई, पाइथन हो, तो जो जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमें बाय डिफ़ॉल्ट प्रोवाइड करवाती है, जैसे इंटीजर डबल, उसको हम कहते हैं इनबिल्ट डेटा टाइप्स। बट हम चाहते हैं हम खुद से डिज़ाइन करें तो उसको कहेंगे user defined data type. User चाह रहा है ना कि मैं डिफाइन करूँ, ठीक है। तो हम जब खुद से डिफाइन करते हैं उसको क्या कहते हैं, user defined data type, user defined data type. तो भैया क्लास का काम क्या है, क्लास का मतलब यही है ना हम खुद से डेटा टाइप डिफाइन कर सकें। सो क्लास क्या हो गई, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप हो गई। मेरे ख्याल से भाई बच्चा समझ गया। अब समझते हैं क्लास, ठीक है। तो ये पहली लाइन पढ़ते हैं सबसे पहले। सिंस सी प्लस प्लस की बात चल रही है, मैंने क्या बोला, सी प्लस प्लस चलाएंगे हम अभी। सेम है, सेम है, जावा में भी सेम है, कोई डरने का नहीं है भाई, कोई भी जावा फॉलो कर रहा है तो ऐसे डरने का नहीं है, ठीक है। Since C plus plus is an object oriented या फिर Java is an object oriented programming, so इसमें आप दो चीज़ें भी डिस्कस करेंगे, सी प्लस प्लस या फिर जावा में क्लासेस और ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। तो अब अपन उसकी डिस्कस करते हैं। क्लासेस की बात मैंने करी है, क्लासेस क्या होती है भैया, अभी आपने मेरे को समझा दिया। अभी अपन इस स्लाइड के अंदर देख रहे हैं एक प्यारी सी डेफिनेशन है, classes is a user defined data type, मतलब हर एक यूज़र खुद से अपना डेटा टाइप डिफाइन कर सकता है। समझते हैं इसको। और जैसे मैंने अभी आपको यहाँ पे पिछली स्लाइड में बताया था, इंटीजर टेक कर रहा है अपना फोर बाइट, और इंटीजर में अपन सिर्फ एक इंटीजर की रेंज में ही वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। लेट सपोज मैंने फोर कर दी, हो सकता है मैं आठ कर दूँ, हो सकता है मैं ए में टू असाइन कर दूँ। सो ए में मैंने टू असाइन कर दिया लेट सपोज, और ए किस टाइप का था, इंटीजर टाइप का था। अब मैं ऐसा नहीं है कि मैं ए में सिर्फ टू ही कर सकता हूँ, इसकी कोई रेंज होगी तो मैं उस रेंज तक इसमें वैल्यू स्टोर कर सकता हूँ, ठीक है। अब इस रेंज से बाहर जाएगा तो दूसरा डेटा टाइप डिज़ाइन हो रखा है जिसमें इनबिल्ट डेटा टाइप है। बट अब अपन ऐसा चाहते हैं कि भाई नहीं, मैं सिर्फ इंटीजर नहीं चाह रहा, है ना। एरे क्या है, एरे एक डेटा स्ट्रक्चर जिसके अंदर अगर मैं एक इंटीजर डेटा टाइप स्टोर करवाना चाहूँ जैसे टू फोर थ्री, तो इसकी कॉन्टीजर्स क्या होंगे, सब इंटीजर्स होंगे। ये अरे में कंस्ट्रेंट्स है कि यहाँ पे अपन एक एरे, अगर सी प्लस प्लस या जावा की मैं बात करूँ, पाइथन की बात नहीं चल रही है या जावा स्क्रिप्ट की बात नहीं चल रही है, सिर्फ दो अभी लैंग्वेज प्रोग्रामिंग मेन कॉन्सेप्ट की बात चल रही है, दो लैंग्वेजेस की। तो इनमें ऐसा रहता है कि आपने जिस टाइप का डेटा स्टोर कर रखा है सिम उसी टाइप का डेटा पूरे इसमें एरे में स्टोर होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने यहाँ पे एरे लिया तो यहाँ पे कैरेक्टर हो गया, नहीं भैया यहाँ पे स्ट्रिंग हो गया, नहीं हो सकता। एरे इंटीजर टाइप का है तो सब इंटीजर टाइप का ही एरे पॉसिबल होगा डेटा, ठीक है। यहाँ ऐसा नहीं होगा कि टू के बाद ए आ गया फिर बी आ गया, नहीं, टू है तो अगला इंटीजर या फिर नंबर होगा, अगला भी नंबर ही होगा, अगला भी नंबर या फिर इंटीजर वैल्यू होगी, ठीक है। समझ गए, समझ गए ना। अब आगे समझते हैं। मैंने क्या बोला, क्लास के बारे में डिस्कस हो रही है। अभी थोड़ी देर पहले बताया कि क्लास क्या होता है कि यूज़र डिफाइन करता है उसको, ठीक है। तो क्लास क्या हो गई, यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप हो गई। तो सबसे पहली लाइन क्या लिखेंगे, अगर कहीं पे भी आता है, कोई भी तुमसे पूछता है what is a class, class क्या होती है, पचास बच्चों का क्लास है ना, ये होती है क्या? नहीं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बताओ भैया, जनरल लैंग्वेज में नहीं चाहिए। क्लास होती है, सबसे पहले आप किसी भी बंदे को बता रहे हो या फिर लिख रहे हो एग्जाम में क्लास के बारे में, या फिर कुछ भी हो रहा है ज़िंदगी में, कोई तुमसे पूछ रहा है क्लासेस के बारे में, तो class is a user defined data type, सबसे पहले ये बताएंगे। समझदार हो, समझ गया। उसके बाद आप समझते हैं, समझते हैं इसको, ठीक है। Class is a group of similar object. अभी आपको ऑब्जेक्ट नहीं पता, अब ये क्या लाइन हो गई, हमें तो पता ही नहीं भैया ऑब्जेक्ट। रुको जरा, दो मिनट रुको, अभी आगे समझेंगे। It is a template, super important चीज़ है। It is a template from which objects are created, है ना। ये सारी लाइन समझो अभी, अभी अभी आपको समझ में आएगा ना और मज़ा आएगा। अभी अपन ने ऑब्जेक्ट नहीं पढ़ा, टेम्पलेट्स क्या होती हैं वो नहीं पता भैया हमें, थोड़े बहुत टेम्पलेट्स के बारे में पता होगा, तब भी हम आगे अभी अच्छे से देखेंगे। It can have fields, method and constructor, ठीक है। कंस्ट्रक्टर्स क्या होते हैं नहीं पता, मेथड्स क्या होती हैं अभी मेथड नहीं पता होंगी, पर फंक्शन पता है मेरे ख्याल से हर एक बच्चे को भाई, बेसिक प्रोग्रामिंग में आती है फंक्शंस। फंक्शन पता है ना, बस बिल्कुल सिमिलर है मेथड। अभी समझेंगे फील्ड्स क्या होती हैं, फील्ड भी समझते हैं।
अपन ने इतना समझ लिया, पहली डेफिनेशन अपन क्या लिखेंगे कि class is a user defined data type. देखो मेरे को आपको पढ़ाने की कोई जल्दी नहीं है, मैं पूरा Object Oriented Programming चाह रहा हूँ कि आप लोगों को मैं as a complete true engineer के अंदर ऐसा प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट सिखाऊं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के अंदर कि आपका ये इंटरव्यू में आए, चाहे आपका इंजीनियरिंग एग्जाम में आए, आपका कहीं ऐसा नहीं होना चाहिए कि क्वेश्चन रह जाए, ठीक है। तो मैं अपने एंड से हंड्रेड एंड वन परसेंट दूंगा, हर एक छोटा कॉन्सेप्ट पकड़ूंगा, ठीक है। बच्चों को आती बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें, बट वो छोटी छोटी चीज़ें भूल जाते हैं या फिर छोटी चीज़ें उनको नहीं पता। तो अपन हर एक छोटी चीज़ से लेके बड़ी बड़ी चीज़ें पूरी समझेंगे, कोई जल्दी नहीं है। मेरे को पता है कि बच्चे एग्जाम के टाइम में पढ़ेंगे तेज़ी में, सब पढ़ लेंगे, ठीक है। तो मेरे को कोई जल्दी नहीं है, आराम से बनाऊंगा मैं, ओके। तो सब चीज़ मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अपन चलते हैं, समझ गए ना। इतना इतना तो हमको पता चल गया कि भैया ये ऑब्जेक्ट जो है, क्लास जो है, ग्रुप ऑफ सिमिलर ऑब्जेक्ट्स है, ठीक है। इस सिमिलर से कुछ रिलेट हो रहा है कि नहीं भैया, एरे में भी similar type of data store हो रहा था, क्या वैसा है क्या? अभी समझते हैं। टेम्पलेट क्या होती है, क्या ये टेम्पलेट है क्या, समझते हैं अभी। अब चलते हैं थोड़ा सा कोड की तरफ। अपन ने देख लिया कि भैया क्लास एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। पहले ये लाइन समझते हैं अच्छे से। यूजर डिफाइंड डेटा टाइप मतलब क्या होता है भैया? अभी हमने आपको बता दी, जैसे सिंपल वे में एक टाइप डेटा का इंटीजर है, इंटीजर डेटा टाइप है, एक है भैया फ्लोट है, दूसरा है डबल है, है ना, स्ट्रिंग है, ये है, फलाना है, ढिमकाना है। ऐसा ही एक टाइप का डेटा टाइप अपने को क्लास देता है जो यूज़र खुद से डिफाइन कर सकता है। अब इसका मतलब समझते हैं। मैंने आपके सामने एक कोड लिखा है, बहुत ही छोटा सा, बहुत ही सिंपल सा। अरे डर लग रहा होगा किसी को, बिल्कुल मत डरो। ये है भैया क्लास का कोड। अगर सी प्लस प्लस में आप क्लास लिख रहे हो तो आपको एंड करना पड़ेगा सेमी कॉलन से, ठीक है। दिख रहा है स्वामी, सेमी कॉलन दिख रहा है ना, मैं सर्कल मार रहा हूँ, दिख रहा होगा, अंधे नहीं है कोई। अब इसको थोड़ा समझते हैं, ओके। अगर आप जावा में लिखोगे तो आपको सेमी कॉलन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बॉडी का जो ये है ना ब्रैकेट, उसको बंद करोगे सिंपल, मतलब सेमी कॉलन नहीं लगाओगे। जावा में ऐसे सिंपल ये लगा दिया अपन ने, ठीक है। ब्रैकेट बोलते हैं इसको, जो भी जैसा ब्रैकेट बोलते हैं, कोई कोई इसका एंगुलर या फिर एंगुलर ब्रैकेट तो मेरे ख्याल से ये होता है, है ना, समझ गए ना, ब्रैकेट पेरेंथेसिस वगैरह। तो इसको कहते हैं भैया ब्रैकेट, अपनी शुद्ध भाषा में अपन ये कहेंगे, इसको कहते हैं सेमी कॉलन। तो सेमी कॉलन जावा में नहीं लगते, सिंपल ये वाले ब्रैकेट लगते हैं, ठीक है। अब समझते हैं इसको। देखो मैंने बोला कि मैं एक एक क्लास बनाना चाहता हूँ, मतलब खुद से एक डेटा टाइप बनाना चाहता हूँ, उसके अंदर मैं इनबिल्ट डेटा टाइप का यूज़ कर सकता हूँ। मैंने कहा कि मेरे को एक डेटा टाइप बनाना है। अब अपन डेटा टाइप कैसे बनाएंगे? अपने पास इतनी शक्ति तो नहीं है कि अपन हर एक चीज़ जानते हैं तो अपन कुछ कुछ भी डेटा टाइप बना लेंगे। नहीं भैया, ये हो सकता है कॉम्बिनेशन ऑफ Inbuilt data inbuilt data type. Inbuilt data type कौन कौन से हैं भैया? सी प्लस प्लस के अंदर भैया इंटीजर है, कैरेक्टर है, फ्लोट है, स्ट्रिंग है, एरेज ऑफ कैरेक्टर्स हैं, है ना, एरे ऑफ इंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो हम इनका यूज़ कर सकते हैं। बुलियन है, डबल है, बहुत है भैया, बहुत है, इनका यूज़ कर सकते हैं। हमने सबसे पहले एक इंटीजर एक बना लिया, ठीक है, उसका नाम रख दिया आईडी। आईडी क्या है अभी समझते हैं यार, वेरिएबल बना लिया हमने सिंपल सा। दूसरा एक वेरिएबल बनाया जिसका नाम रख दिया भैया स्ट्रिंग नेम, स्ट्रिंग टाइप का इसका डेटा होगा और इसका नाम है भैया नेम। ओके, ये डेटा टाइप हो गया, ये नेम हो गया भैया, हमें बहुत प्यारा समझ में आ गया भैया। अब इसके अंदर तो इसकी क्लास की क्या हो गई, बॉडी हो गई, है ना। बॉडी के अंदर देख रहे हो ये क्या चीज़ हो गई, ये तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया। क्या ये एरे है? नहीं है, क्योंकि एरे में similar type of data store होना चाहिए ना। इंटीजर है तो इंटीजर, और एरे का एक लिमिटेशन होना चाहिए कि भैया एरे यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पे एंड हो रहा है, ठीक है, बीच में कुछ कुछ वैल्यू है। बट ऐसा इसमें दिख रहा है क्या? स्क्वायर ब्रैकेट दिख रहे हैं क्या? नहीं दिख रहे, ठीक है। तो क्या एरे है? नहीं है, सिंपल है, नहीं एरे है ना। एरे का सिंटेक्स पता है एक बच्चे को, एरे नहीं है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब क्या एरे है? नहीं है। क्या ये सिंपल इंट है? नहीं है। सिंपल इंट तो ये है, ये थोड़ी ना इंट है। तो भैया ये combination of inbuilt data type को कहेंगे अपन क्लास, ठीक है। दो डेफिनेशन अपन ने पढ़ ली। क्लास क्या हो गया भैया? यूजर डिफाइंड डेटा टाइप हो गया। दूसरी डेफिनेशन है क्लास के अंदर अपन ने क्या क्या कर लिया कि भैया combination of different type of inbuilt data types. हो सकता है सिमिलर भी हो सकते हैं, हो सकता है डिफरेंट भी हो सकते हैं। इस केस में डिफरेंट लिए हमने, क्यों लिए? क्योंकि आपको और अच्छे समझ में आए। हो सकता है मैं चाहूँ तो इंट एज ले लूँ और इंट इंट एज ले लिया और इंट आईडी ले ली, है ना। ये सिमिलर टाइप ऑफ डेटा भी हो सकते हैं, हो सकता है डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा हो, ठीक है। कॉम्बिनेशन ऑफ डेटा टाइप हो सकते हैं। दूसरा combination of methods, combination of methods plus constructor. Constructor अभी नहीं पढ़ेंगे, कंस्ट्रक्टर आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। मेथड्स क्या होती हैं? मेथड्स होती हैं भाई फंक्शंस, फंक्शंस को कहते हैं मेथड्स, ठीक है। बट ऐसे फंक्शन जो क्लास की बॉडी के अंदर आए उनको कहेंगे हम मेथड्स। ऐसे फंक्शन जो कि क्लास की बॉडी के अंदर आए उनको कहेंगे मेथड। फंक्शन लिखने का तरीका क्या है? वॉइड, अगर वॉइड लिखना है या फिर उसका कोई रिटर्न टाइप देना है, इंट कैरेक्टर दे रहा है तो कैरेक्टर, फ्लोट देना है तो रिटर्न टाइप में फ्लोट डाल, और उसका नाम, ठीक है। लेट सपोज मैंने डाल दिया वॉइड, मैं चाहता हूँ प्रिंट करना, प्रिंट कर दिया मैंने, और इधर मैंने सी आउट में कुछ भी प्रिंट कर दिया, ठीक है, जो मेरा मन किया। ये हो गया भैया फंक्शन, फंक्शन हो गया। बट इस फंक्शन को मैं इस क्लास के अंदर लिखूंगा तो मैं इसको फंक्शन नहीं कहूँगा, अब अब मैं इसको कहूँगा मेथड, समझ गया। तो ये लैंग्वेज होती है भाई, इसको क्या कहेंगे अब, मेथड कहेंगे। ओके, समझ गया मेरे ख्याल से यार, बहुत प्यारा समझा है। ओके, अब, अब अपने को समझ में आ गई कि क्लास के अंदर एक क्या होने वाला है भैया, कॉम्बिनेशन ऑफ हो सकता है सिमिलर टाइप ऑफ डेटा हो, हो सकता है डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा हो, ठीक है। Similar type of data types के भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, हो सकता है यहाँ पे इंट इंट हो, हो सकता है स्ट्रिंग स्ट्रिंग हो, या फिर हो सकता है इंट है तो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग है तो इंट है, मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा भी हो सकते हैं। अपन ने दो डेफिनेशन यहाँ से कंक्लूड कर ली। क्लास के अंदर सबसे पहले यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है क्लास, ठीक है, कि अपन खुद से डिफाइन कर रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर देखो ना इंट अलग है, ये अलग है, समझ गए, बहुत प्यारा सब समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। दूसरी चीज़ है कि ये हो सकते हैं different type of combination of combination of similar type of data या फिर different type of data. Plus तीसरी डेफिनेशन लिखेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ डेटा टाइप तो हो ही गया, प्लस मेथड्स, ठीक है, कॉम्बिनेशन ऑफ मेथड्स भी हो सकता है क्लास। क्लास के अंदर अपन चाहे कितनी भी मेथड्स बना सकते हैं, मतलब कितने भी फंक्शन इस क्लास के अंदर अपन डिफाइन कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं। अब भैया ये क्या है पब्लिक, ऐसी आप तीन चीज़ें पढ़ोगे, पब्लिक, प्राइवेट एंड तीसरा है प्रोटेक्टेड। आने वाले वीडियोस में आपको ये समझाया जाएगा कि ये तीनों चीज़ें क्या हैं। एक्सेस मॉडिफायर कहते हैं, कई लोग इसको एक्सेस स्पेसिफायर भी कहते हैं, समझेंगे आने वाले वीडियोस में समझेंगे। अभी अपन ने सिर्फ क्लास समझी, और स्टैंडर्ड वे होता है क्लास को लिखने का कि क्लास कीवर्ड लिखी और किस टाइप की क्लास बनानी है, क्लास का नाम लिखा। मेरे को स्टूडेंट क्लास बनानी है, मैंने स्टूडेंट नाम लिखा। मेरे को चाहिए था कि मैं true Engineer नाम की क्लास बनाऊँ, है ना, तो मैंने क्या लिखना होता, क्लास तो कीवर्ड है, कीवर्ड सेम लिखना पड़ता है, ठीक है। देन मेरे को चाहिए भैया true Engineer, जो कि अपने चैनल का नाम है, और फिर मैं यहाँ से क्लास को एंड कर देता, समझ गया। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि भैया ये capital first letter is your capital compulsory है क्या क्लास में इस तरीके से? तो मैं कहूँगा सी प्लस प्लस में कंपलसरी नहीं है, बट स्टैंडर्ड वे होता है कि इसको कैपिटलाइज लिखना। जावा में शायद है, मतलब है ही, ठीक है, जावा में कंपलसरी समझो इसको, ठीक है। मैं कहूँगा कि कैपिटल लेटर में लिखो तो बढ़िया है, नहीं लिख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं सी प्लस प्लस के अंदर, बट एरर नहीं थ्रो होगी। अगर आप इसको स्मॉल एस लिखोगे तो एरर थ्रो नहीं होगी सी प्लस प्लस के अंदर, बट स्टैंडर्ड वे क्या है कि अपन इसको कैपिटल लेटर से स्टार्ट करें, ठीक है। इंट को कभी भी आप आई कैपिटल नहीं लिखते, इसमें तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। स्ट्रिंग का कभी भी एस कैपिटल नहीं लिखते, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये सी प्लस प्लस के सिंटेक्स की बात कर रहा हूँ। तो भैया सी प्लस प्लस के अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर अपन इसको अगर स्मॉल एस में भी लिखेंगे ना, स्टूडेंट का एस स्मॉल भी बनाएंगे ना, तब भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, तब भी क्लास में कोई एरर नहीं होगी, कोई सिंटेक्स वाइज एरर नहीं होगी, ना कोई कंपाइलेशन एरर होगी, ठीक है, जिसको सिंटेक्स एरर ही कहते हैं, ना रन टाइम एरर होने वाली है। बट बात क्या होने वाली, बात यह है कि स्टैंडर्ड वे है कि अपन इसको लिख लें कैपिटल में, क्योंकि बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी अपन कैपिटलाइज यूज़ करते हैं एज अ क्लास। भैया क्लास समझ गए है ना, समझ गए, जिसके अंदर यूजर डिफाइंड डेटा टाइप होता है, इसके अंदर कॉम्बिनेशन ऑफ डेटा टाइप्स हो सकते हैं, हो सकता है सिमिलर टाइप ऑफ डेटा हो सकता है, डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा हो, कॉम्बिनेशन ऑफ मेथड्स हो सकती हैं, इसके अंदर कंस्ट्रक्टर्स भी हो सकते हैं। अभी आपने बताया कंस्ट्रक्टर क्या होते हैं, समझेंगे इसको। अब क्या कहते हैं, क्लास क्या है भाई, एक टेम्पलेट है।
लाइन लिखिए, class is a template from which objects are created. बहुत ही सिंपल लाइन है, क्लास एक टेम्पलेट है, उस टेम्पलेट से ऑब्जेक्ट क्रिएट होते हैं। ये क्या बात हो गई भैया, अभी समझेंगे, बहुत ही प्यारा समझेंगे, अभी समझते हैं इसको। अपने क्लास हो गई यहाँ पे एंड, बेसिक क्लास यहाँ पे ख़त्म होती है। अब अपन समझते हैं ऑब्जेक्ट क्या है, क्योंकि अपने को जब ये समझना है ना ब्लूप्रिंट या फिर template from which objects can be created, अपने को ऑब्जेक्ट्स बनाने पड़ेंगे, तभी तो अपन समझेंगे कि क्लास टेम्पलेट है कि नहीं है, ठीक है। तो अब इसको देखते हैं। अब चलते हैं भैया अपने ऑब्जेक्ट वाली तरफ। तो object is a instant of class. Instant मतलब उसका एक पार्ट है। क्लास हो गई बहुत बड़ी, उसका एक सिंपल सा एक पार्ट बना दिया इंस्टेंस। इंस्टेंट मेरे इंस्टेंस मेरे ख्याल से सभी लोग बच्चे समझते हैं, ठीक है, क्या मतलब होता है। ऑब्जेक्ट क्या है, क्लास का इंस्टेंस है यार। जैसे तुम्हारी एक फैमिली है, तुम उस फैमिली का पार्ट हो ना, तो उसको कहेंगे इंस्टेंस ऑफ योर। तुम क्या हो अपनी फैमिली के, क्या हो, एक इंस्टेंस हो। ऐसी क्लास क्या है, है ना, ऑब्जेक्ट क्या है, इस क्लास का इंस्टेंस है, ये इसको कहेंगे ऑब्जेक्ट, ये हो गई अपनी क्लास। तो भैया अब समझ में थोड़ा थोड़ा आ रहा है कि क्लास जो है एक टेम्पलेट है या फिर एक ब्लूप्रिंट है, और उसका जो इंस्टेंस है उसको हम कहते हैं ऑब्जेक्ट, उसको कहते हैं हम ऑब्जेक्ट। ये लिखा है क्लास इज अ टेम्पलेट और ब्लूप्रिंट भी कह सकते हो कि एक नक्शा है, इसकी हेल्प से अपन क्या बनाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गई भैया ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है, इंस्टेंस है। तो अब ये लाइन भी क्लियर होने लग गई अपने को। और यहाँ पे लिखा है class is a group of similar objects, ये लाइन भी क्लियर हो गई ना यार, ये क्लास हो गई, इसमें अपन similar type of objects create कर सकते हैं इस क्लास को, और इसी को क्या कहेंगे, इंस्टेंस कहेंगे, और इसी को क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। और ये एक टेम्पलेट है क्लास, और इसी के क्या हैं अपने ऑब्जेक्ट्स हैं, इसी की हेल्प से अपन ऑब्जेक्ट्स बना सकते हैं। तो it is a template from which objects are created. देखो बहुत ही प्यारे तरीके से बता रहा हूँ, एक एक चीज़ समझा रहा हूँ, कोई जल्दी नहीं अपने को, ठीक है। हर एक चीज़ समझेंगे पर तरीके से समझेंगे, यही मोटो है अपना। अब मेरे ख्याल से लाइन क्लियर हो गई होगी यार, क्लास का इंस्टेंस ऑब्जेक्ट कहलाता है, या फिर object is a instance of a class. All the member of class can be access through the object. हम ऑब्जेक्ट से, है ना, हम ऑब्जेक्ट से, हमने एक ऑब्जेक्ट बना लिया, मतलब एक इंस्टेंस बना लिया, एक छोटा पार्ट इससे निकाल लिया। अब हम इससे है ना यार क्लास के अंदर का डेटा निकाल सकते हैं। जैसे इंट डेटा था ना, इंट आईडी थी, तो हम यहाँ पे ले सकते हैं उस ऑब्जेक्ट की हेल्प से। हम चाहते हैं भैया एक वॉइड नाम का एक फंक्शन बना लेते हैं, फंक्शन का काम है प्रिंट करना, तो हम इस इंस्टेंस से क्या करेंगे, इस फंक्शन को भी एक्सेस कर सकते हैं, जिसको हम क्लास के अंदर फंक्शन नहीं कहेंगे, मेथड कहेंगे यार, ठीक है। अब हम थोड़े पढ़े लिखे हो गए भैया, हम फंक्शन नहीं कहेंगे, मेथड कहेंगे। बिल्कुल सही कह रहे हो भाई, मेथड कहो, ठीक है। तो ये समझ गए कि all the member of a class can be access through an object, है ना, can be accessed through object. पहली लाइन क्लियर हो गई।
अदर वर्ड में कह लेते हैं भैया, हम दूसरे की भाषा में भी कहेंगे कि ऑब्जेक्ट एक एंटिटी है that has state and behaviour. Object एक एंटिटी है जिसका एक स्टेट होने वाला है, उसका कुछ बिहेवियर होने वाला है। State means data and behaviour means function, जिसको मेथड कहते हैं। फंक्शनैलिटी मतलब जिसमें हम कुछ इनहेंस कर रहे हो कि इसमें भैया प्रिंट हो रहा है, इससे हम डेटा ले रहे हैं, गेट कर रहे हैं डेटा, फैच कर रहे हैं डेटा, अपडेट कर रहे हैं डेटा, तो ये सब चीज़ क्या है भैया, फंक्शंस ही तो हैं। फंक्शंस की हेल्प से ही तो अपन ये सारी चेंजेस कर सकते हैं। तो मतलब बिहेवियर मतलब हम इसमें फंक्शनैलिटी ऐड करेंगे, स्टेट मतलब हम इसमें डेटा चेंजेस कर सकते हैं। मतलब कहने की बात यही कि all the member of a class can be access through an object, उसको दूसरे भाषा में कह दिया। ऑब्जेक्ट मेरी एक एंटिटी है जिसको हम स्टेट और बिहेवियर, मतलब जिसके अंदर स्टेट्स और बिहेवियर होते हैं। स्टेट्स का मतलब है कि मेंबर होंगे या डेटा टाइप होंगे, डेटा होंगे या फिर दूसरा फंक्शन होंगे, जो कि अपन ने देख लिया। क्लास के अंदर ये सारी चीज़ें थी ना भैया, डेटा टाइप था, इंट था, और उसके बाद एक स्ट्रिंग थी, स्ट्रिंग का नाम नेम ही था, और इंट आईडी थी। तो हम इसको स्टूडेंट ऑब्जेक्ट की हेल्प से, मतलब एक स्टूडेंट का इंस्टेंस बना लेंगे एस वन एस टू करके। अभी समझते हैं उसको, ठीक है। ऑब्जेक्ट एक रन टाइम एंटिटी है, it can created at run time. अभी ये क्या बात होती है भाई, एक होता है कंपाइल टाइम, दूसरा होता है रन टाइम। रन टाइम मतलब अभी समझेंगे आगे, ठीक है। रन टाइम का मतलब एक्चुअली मैं आपको शॉर्ट वे में बताऊं कि जब अपना कोड चल रहा हो ना, जब अपना कोड रन हो रहा हो, उस टाइम पे बनेगा ये। ओके, समझ गए। अभी इतना समझो बस, आगे के लिए रन टाइम और कंपाइल टाइम ये सब आगे चलेंगे, पूरा समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, सब चीज़ समझेंगे, कि की कॉन्सेप्ट समझेंगे। हम समझ गए भैया, ऑब्जेक्ट समझ गए, क्लास समझ गए। अब ये चीज़ बता दो, ऑब्जेक्ट का एक, और एक ऑब्जेक्ट का क्या बना दो, कोड बता दो। अभी हमने क्लास का कोड बनाया था, क्लास क्या नाम थी मेरी, स्टूडेंट। अब याद रखना, अगर आपने स्टूडेंट का एस कैपिटल लिखा है तो आपको ऑब्जेक्ट बनाते समय भी एस जो है कैपिटल लिखना पड़ेगा। अगर आपने स्टूडेंट का एस स्मॉल रखा है तो भैया स्मॉल रख के अपन ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, ठीक है। मैंने एस कैपिटल रखा है तो मैंने स्टूडेंट रखा और एस वन बना लिया। अब भैया यहाँ पे मैं हो गया कंफ्यूज, ये क्या कर दिया, मेरे को नहीं आ रहा ये, ये तो रटी रटाई सी बात हो गई ना यार। समझते हैं अब, जैसे मेरे को एक इंटीजर ए बनाना होता है, ठीक है, ए एक वेरिएबल है जिसका मतलब समझ रहे हो ना, एक डेटा टाइप इंट है, ठीक है। तो मैं इसको इस तरीके से लिखता था। अब मैंने आपको बताया ये तो था इनबिल्ट, मतलब यूज़र जिस चाहता है डेटा टाइप का उस टाइप का डेटा नहीं है, बट क्लास से हम ये कर सकते हैं। तो क्लास क्या होगा, यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप। यहाँ पे अपना डेटा टाइप लिखा रहता है, वेरिएबल अगर अपने को बनाना हो और उसका नाम लिख दिया अपन ने कुछ भी, ठीक है। अब अपन चाहते हैं कि भैया हम इस तरीके से बना सकें। मैंने क्या बोला, डेटा टाइप है, क्लास क्या है, user defined data type, data type ही तो है क्लास भी। क्लास का नाम क्या है, स्टूडेंट।
उसका ऑब्जेक्ट क्या बन रहा है भैया, एस वन चाहते हो मतलब पहला स्टूडेंट, तो भैया एस वन सेम देख रहे हो, ये डेटा टाइप है तो स्टूडेंट भी तो क्या है, डेटा टाइप है। ये इनबिल्ट डेटा टाइप था, ये यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है। क्लास का मतलब यही तो है, क्लास हम इसीलिए तो बना रहे हैं कि यूजर डिफाइंड डेटा टाइप हो सके। तो भैया स्टूडेंट क्या हो गई, user defined data type. A यहाँ पे उसका नाम था, यहाँ पे एस वन इस स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट है, उसका नाम है एस वन, रेफर कर रहा है, रेफरेंस है ये, है ना। स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट है एस वन जो कि रेफर कर रहा है यहाँ पे क्लास को, ठीक है, कि ये इसका रेफरेंस है, ऑब्जेक्ट है ये, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ गए भाई, ऑब्जेक्ट क्या है, इंस्टेंस है, रेफरेंस है उसका, ठीक है। इस स्टूडेंट क्लास का एक पार्ट है, एक एस वन जो है स्टूडेंट पहला है, जो पहला स्टूडेंट है जो कि इस स्टूडेंट क्लास का पार्ट है, ठीक है। अब अपने को इंटीजर ए बनाना होता, ठीक है, डेटा टाइप इंट का एक वेरिएबल बनाना होता जिसका नाम मैं ए रखना चाहता हूँ, तो ये डेटा टाइप की जगह डेटा टाइप रखेंगे। डेटा टाइप का नाम क्या है, student user defined data type है, है ना। और इसका नाम अगर मैं ए रखता तो एक पहला स्टूडेंट ए बन जाता, बट मैं चाह रहा हूँ एस वन रखना, स्टैंडर्ड वे में एस वन रख देता हूँ मैं, ठीक है। आप चाहो एस टू रखना, एस टू रख दो, कोई ज़रूरत नहीं है भाई, कुछ भी रख सकते हो। ये अपन ने कंप्लीट कर लिया, ठीक है, समझ गया। तो भैया समझ गया। अब देखो इसको डिफाइन करने के ऑब्जेक्ट्स को अपन दो तरीके लिख सकते हैं, ऑब्जेक्ट्स को अपन दो तरीके से लिख सकते हैं। एक है यूजिंग सिंपल, है ना, स्टैटिक, दूसरा हो गया डायनेमिक। एक होता है स्टैटिक जिसको अपन सिंपल इंट ए करके लिखते हैं, जैसे इंट ए, ये हो गया स्टैटिक डिक्लेरेशन। दूसरा हो गया dynamic, int star A is equal to new int, इस तरीके से लिखते हैं ना, पॉइंटर वगैरह बनाते हैं तो जब, तो भैया ये दूसरी चीज़ वो ये रही। अभी समझते हैं और, और अभी अपन ने तो पहली लाइन समझी है ना, ये समझा अभी अपन यहाँ क्यों जा रहे हैं। अपन पहले ये तीनों समझेंगे फिर ये समझेंगे क्या है, ठीक है, कोई जल्दी नहीं है। अब अपन ने देखा था भैया कि क्लास है, क्लास के अंदर ये पब्लिक छोड़ते हैं अभी पब्लिक, क्योंकि अपने को तीन चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, एक्सेस स्पेसिफायर, मॉडिफायर जिसको कहते हैं, वो पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड होती हैं, आगे चल के पढ़ेंगे, बिल्कुल प्यारे तरीके से पढ़ेंगे, सब चीज़ पढ़ेंगे। अब ये अपन बस इधर रखते हैं, इधर देखते हैं इंट डेट आईडी है और स्ट्रिंग नेम है। अब मैं चाहता हूँ कि इस डेटा को मैं चेंज करूँ या फिर इस डेटा में सेट कुछ कर लूँ वैल्यूज़, ठीक है, तो मैं इसको बड़ी आसान तरीके से कर सकता हूँ। आईडी और नेम, यहाँ पे क्या लिखा है कि ऑब्जेक्ट एंटिटी है या फिर all the member of a class can be access through an object. जितने भी क्लास के मेंबर्स हैं उनको हम ऑब्जेक्ट के थ्रू क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। अब क्लास के अंदर क्या क्या था मेरे पास, एक आईडी पड़ी हुई थी, दूसरा मेरे पास एक स्ट्रिंग टाइप का नेम पड़ा हुआ था, ठीक है, ये दो चीज़ें मेरे पास पड़ी हुई हैं, अभी वहाँ पे कोई फंक्शन नहीं है। तो मैं आईडी को एक्सेस कर सकता हूँ, इसका मतलब क्योंकि आई एस वन के मेरा ऑब्जेक्ट है। अभी हमने पढ़ा कि एस वन एक ऑब्जेक्ट क्या कर सकता है, क्लास की क्या चीज़ें, जो भी मेंबर हैं उनको एक्सेस कर सकता है। हो सकता है वो मेंबर फंक्शन हो, मेंबर फंक्शन मतलब वही है ना, मेथड्स हो, ठीक है, मेथड्स हो या फिर वेरिएबल्स हो, ठीक, समझ गया। तो हम एस वन हमने बना रखा है एक ऑब्जेक्ट, तो एस वन से हम आईडी को भी एक्सेस कर सकते हैं, एस वन को हम नेम से भी, एस वन के नेम से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि भैया एस वन एक स्टूडेंट हो उस क्लास का जिसका आईडी हो एक सौ एक, एस वन का जो नाम हो वो भैया होना चाहिए true Engineer, जो कि अपने चैनल का नाम है, ठीक है। अपन ये चाहते हैं, अपन ये वैल्यू सेट कैसे करें यार, हमें तो इतना, हम ये चाह रहे हैं कि एस वन की एक आईडी होनी चाहिए जो एक सौ एक के बराबर होनी चाहिए, एस वन का एक नाम होना चाहिए जो true Engineer के बराबर होना चाहिए। अपन इसमें सेट कैसे करें, सेट कैसे करें, सिंपल सा, अगर अपन ने नॉर्मल ऑब्जेक्ट बनाया है, मतलब स्टैटिक ऑब्जेक्ट बनाया है, तो अपन डॉट ऑपरेटर की हेल्प से इसको सेट करते हैं। एस वन मेरा स्टूडेंट एक रेफरेंस बन गया, एक ऑब्जेक्ट तैयार है अपने पास, ऑब्जेक्ट का नाम है एस वन, जैसे डेटा टाइप नाम था ए, तो अपन क्या करते थे ना, यहाँ पे क्या किया अपन ने इंट ए बना लिया, फिर अपन को ए अगर करना है तो ए में ऐसा पाँच डालना है, तो सपोज ए में सीधा पाँच डाल दिया। बट यहाँ पे क्या है कि इंटीजर ए सिर्फ एक ब्लॉक है, उसके अंदर पाँच पड़ा हुआ है, बट क्लास के अंदर ऐसा नहीं है यार। क्लास एक ब्लॉक है जिसके अंदर एक आईडी पड़ी हुई है और एक नेम पड़ा हुआ है। ऐसा यहाँ पे दिख रहा है क्या? क्लास क्लास के अंदर सिर्फ एक आईडी थोड़ी ना है, ना ही सिर्फ एक नेम है, यहाँ पे दोनों चीज़ें या फिर बहुत सारी चीज़ें भी हो सकती हैं, फंक्शंस भी हो सकते हैं, अदर डेटा टाइप्स भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे अपन सीधा सीधा ये नहीं लिखेंगे कि S one is equal to one zero one. अगर अपन ने ए की जगह फाइव ऐसा लिखा था ना, जैसे A is equal to five लिखा था, सेम अगर अपन S one is equal to one zero one लिख सकते हैं क्या? नहीं लिख सकते ना, क्या पता वो इसमें जा रहा हो, क्या पता वो इसमें जा रहा हो, समझ रहे हो, क्योंकि इसके अंदर मल्टीपल प्रॉपर्टीज है क्लास के अंदर। जब अपन ने इंट ए लिखा था, इंट ए लिखा था तो अपने को पता है कि ए अब एक इंटीजर टाइप का डेटा स्टोर कर सकता है जो कि पाँच है, तो भैया वो अपन ने इस तरीके से कर लिया। बट अब क्लास के अंदर ऐसा थोड़ी ना है कि अपन ने क्लास एस वन अगर रेफरेंस बना लिया, इस क्लास का ऑब्जेक्ट एस वन अगर मैंने बना लिया स्टूडेंट क्लास का, तो इसके अंदर सिर्फ एक आईडी ही नहीं है, सिर्फ एक नेम ही नहीं है, ऐसा तो नहीं है ना। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कल को अगर अपन बड़ा कोड लिखेंगे। अभी भी देखो छोटा कोड में भी देखो सिर्फ एक ही चीज़ नहीं है, तो इधर मल्टीपल चीज़ें आ गई। हम सीधा S one is equal to one zero one नहीं लिख सकते, क्योंकि अपने को ये नहीं पता कि वन जीरो वन वो इधर जा रहा है कि वन जीरो वन इधर जा रहा है। अपने को पता होना चाहिए कि अपन आईडी में वन जीरो वन सेट कर रहे हैं, नेम में true Engineer सेट कर रहे हैं, ठीक है। तो अपन सीधा S one is equal to one zero one नहीं लिख सकते। मेरे ख्याल से ये बात चमक गई होगी सभी बच्चों को। A is equal to five इसीलिए लिख सकते थे क्योंकि अपन ने इंट ए बना लिया था। अब अपने को पता है कि जो ए है वो सिर्फ क्या है, एक वेरिएबल स्टोर कर सकता है जिसका वैल्यू इंटीजर टाइप का होगा। ए में क्या एक वैल्यू स्टोर हो सकती है जिसका टाइप इंटीजर होगा और वो रेंज के अंदर होगा इंटीजर की, ठीक है।
बट अब अपने को पता है कि भाई क्लास के अंदर मल्टीपल क्या है, डेटा टाइप्स हैं। एक आईडी हो गया जो इंटीजर है, नेम हो गया स्ट्रिंग है। अगर मैं एस वन मैंने एक ऑब्जेक्ट बना लिया तो एस वन में वन जीरो वन नहीं लिख सकता ना मेरे भाई, क्योंकि इसमें मल्टीपल प्रॉपर्टीज़ है। वो वन जीरो वन आईडी में जाएगा या नेम में जाएगा या फिर अदर प्रॉपर्टीज़ और होंगी, किस में जाएगा वो हमें यही नहीं पता। अब हमें पता लगाने के लिए मैं डालूंगा एस वन डॉट ऑपरेटर की हेल्प से मैं यहाँ पे सेट करूँगा, आईडी में मेरे को सेट करना है एक सौ एक, समझ गए? सिंपल सी चीज़ है। क्यों हमने देखो बहुत सारे लोग आपको सीधा कोड करके बताएंगे कि S one dot I D is equal to this, अपन ये नहीं बता रहे, अपन ने बताया कि अपन इसको S one is equal to one zero one क्यों नहीं लिख सकते। इधर क्या गलती बैठ रही है, इधर गलती समझ गए? अगर बंदा इधर गलती समझ गया तो भैया वो कभी भी ऑब्जेक्ट बनाते समय कभी भी गलती नहीं कर पाएगा। भैया true Engineer की खासियत ही यही है, जो चीज़ पढ़ाएंगे ख़त्म कर देंगे पूरी ज़िंदगी उसमें, उसको कभी भूलेगा ही नहीं बंदा, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट की कॉन्सेप्ट तैयार रखेंगे अपन हर एक चीज़ के। यहाँ पे एज इक्वल टू फाइव इसीलिए रखा क्योंकि वो इंटीजर टाइप का डेटा है। वन जीरो वन रख दूँ मैं, सीधा सीधा रख दूंगा, मेरे को पता है कि ए में सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही जानी है, तो मैं यहाँ पे एक इंटीजर वैल्यू डाल दूंगा जो कि ए की मतलब इंटीजर की रेंज में सेट होने वाली है। बट क्लास के अंदर ऐसा नहीं है मेरे भाई, क्लास के अंदर क्या अपन यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप बना रहे हैं इसको, अपन चाहे इसमें पचासों चीज़ें डाल सकते हैं, पचासों इंटीजर टाइप के डेटा हो सकते हैं, ठीक है। अब वो किस इंटीजर को लाई कर रहा है, किस इंटीजर को पॉइंट कर रहा है, ये भी तो पता होना चाहिए ना यार। पता चल रहा है वन जीरो वन अपन ने डाला आईडी में, फिर मैंने डाला दो सौ पाँच, पता चल रहा है ये आईडी नहीं, ये कुछ और ही डेटा है, बट अपन ये आईडी की जगह स्टोर कर रहे हैं, तो गलत हो जाएगा ना यार, कॉन्सेप्ट ही गलत हो जाएगा। तो अपन इसीलिए इसीलिए अपन क्या करते हैं, इसीलिए अपन क्या करते हैं डॉट ऑपरेटर का यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो S one dot I D, अब आई डी में मैं सेट कर दूंगा one zero one. Same S one का नेम, एस वन एक स्टूडेंट है, जैसे तुम्हारे कॉलेज में, स्कूल में, कॉलेज में क्या होगा, पहले नाम का कौन हो सकता है, एज ए नाम से हो सकता है, सपोज अजय, तो एस वन को लेके चलो अजय, अजय की आईडी क्या है, एक सौ एक है। अजय का नेम क्या है, true Engineer की जगह अजय का नेम अजय है, खत्म, है ना, समझ गए। तो इस तरीके से उसको समझोगे तो और भी सिंपल हो जाएगा। जिसका नाम जिस भी कॉलेज में जो भी है ए नाम से पहले होगा तो उसका समझ गए ना, खेल समझ गए। तो इस टाइप के ऑब्जेक्ट को कहेंगे अपन स्टैटिक ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब भाई हम आपने तो बताया था कि ऑब्जेक्ट अपन दो तरीके से बना सकते हैं, कि स्टैटिक, दूसरा डायनेमिक, ठीक है। अभी ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं समझेंगे बहुत ही प्यार तरीके से, अभी बहुत ही, ये तो फर्स्ट लेक्चर है भाई, शुरुआत हुई है अभी, अभी और बहुत सारी चीज़ें समझेंगे, ठीक है। तो भैया ये हो गई स्टैटिक, अपन ने इसमें क्रिएट करना सीख लिया ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट किया जाता है, उसमें वैल्यू सेट करना सीख लिया। यार ये तो कोई बताता ही नहीं कि सीधा बताएंगे S one dot this is equal to this ना। अपन ने सीखा कि इसको simple S one is equal to one zero one क्यों नहीं लिखा, S one simple is equal to true engineer क्यों नहीं लिखा, इन्वर्टेड कॉमा में स्ट्रिंग है इसीलिए कह रहा हूँ, ठीक है। सिंपल ऐसा क्यों नहीं लिखा, क्योंकि अपने को पता नहीं एस वन का टाइप क्या है, स्टूडेंट है। अब स्टूडेंट है ना, एस वन का टाइप क्या स्टूडेंट है ना, यहाँ पे लिख रहा है। अब स्टूडेंट के अंदर क्या चीज़ है, मल्टीपल चीज़ें हैं, तो वहाँ पे अपन ये नहीं कर सकते भाई कि एस वन की वैल्यू वन ज़ीरो वन हो जाए, एस वन का नेम, मतलब समझ रहे हो ना, सीधा true Engineer नहीं लिख दे, यहाँ पे अपने को ये सेट करना पड़ेगा, ठीक है, समझ गए। ये कहलाएंगे अपना स्टैटिक ऑब्जेक्ट। अब बात करते हैं डायनेमिक ऑब्जेक्ट। डायनेमिक ऑब्जेक्ट जैसे कि आपने पॉइंटर्स पढ़ा होगा भाई, ठीक है, कोई भी पॉइंटर को डिक्लेयर करते हैं तो कोई कोई जगह इंट पी कर देते हैं भाई, ऐसे भी तो डिक्लेयर किया जा सकता है। बिल्कुल सही कह रहे हो भाई, बिल्कुल सही कह रहे हो, बट आपने जावा देखी होगी थोड़ी बहुत, नहीं देखी मत देखो, कोई दिक्कत नहीं है, देखी है तो समझो। अभी मेरे को एक एरे बनाना है तो मैंने इंट स्टार ए बना लिया, is equal to new int कर दिया, ठीक है। तो ये जो ए है वो रेफरेंस है इस पूरे एरे का, ठीक है। इस तरीके से अपन वहाँ पे लोकेट करते हैं। और अगर सी प्लस प्लस भी किसी ने प्यारे तरीके से पढ़ी है तो पॉइंटर के अंदर अपन एक तो इंट स्टार पी करके बनाते हैं, दूसरा int star P is equal to new int, है ना। इस तरीके से भी करते हैं यार काम, समझ रहे हो, समझ रहे हो, इस तरीके से भी। तो इसको कहेंगे डायनेमिक एलोकेशन, समझ रहे हो, डायनेमिकली एलोकेट हुआ है, मतलब हीप में एक बना है जिसका नाम है, अगर मैं int star P T R is equal to new int लिखूँ तो इसका मतलब है पी टी आर जो है इसको लोग पॉइंट कर रहा है, तो पी टी आर बन गया भैया हीप में, और पॉइंट किसको कर रहा है भाई, इस टाइप ऑफ इंटीजर को पॉइंट कर रहा है, ये कहीं स्टैक में। अब हीप क्या होता है, स्टैक क्या होता है, बाद में बात करते हैं, ठीक है। बहुत बड़े लेक्चर्स पड़े हुए हैं, बहुत सारे पढ़ेंगे, ठीक है, उसमें सब चीज़ पढ़ेंगे अपन, ऐसा नहीं कि यही ख़त्म कर रहे हैं, पहला लेक्चर में पूरा ख़त्म हो जाएगा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, शुरुआत है ये, ठीक है। अभी के लिए इतना समझो कि ऑब्जेक्ट जो अपन ने बनाया है वो क्या है, स्टैटिक ऑब्जेक्ट है। अब जो अपन बनाएंगे वो बनाएंगे डायनेमिक। देखो कोई नहीं बताएगा भाई, कोई नहीं बताएगा इतना कुछ, अपन बताएंगे, पर अपन चाह रहे हैं फुल ऑन प्लेसमेंट, साथ में फुल ऑन सभी पास हो जाएं एग्जाम में। अब देखो भाई सेम वही स्टूडेंट स्टूडेंट, अब जैसे हमने आपको बताया कि int star P T R is equal to new int करके हम लिखते हैं। इंट क्या है, ये इंट है, तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट क्या है, ये वाला स्टूडेंट है। पी टी आर की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, स्टार एस टू लिख रहा हूँ, is equal to new int. Int की जगह यहाँ पे मैं स्टूडेंट डाल दूंगा, सेम सेम है, इंट डेटा टाइप है, इंट डेटा टाइप, उसकी जगह स्टूडेंट डेटा टाइप है, स्टार तो स्टार ही रहेगा, है ना। इंट इंट की जगह स्टूडेंट स्टूडेंट हो गया, स्टार की जगह स्टार रहा, नाम चेंज हो गया, पी टी आर की जगह पॉइंटर है ना, नाम तो कुछ भी दे सकते हो तुम, एस टू दे दिया, तुम चाहो पी टी आर देना पी टी आर दे दो, बट अपन एक अच्छी तरीके से स्टैंडर्ड फॉर्म वे फॉलो कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमने एस टू दिया। न्यू तो न्यू रहेगा, न्यू का मतलब जहाँ पे आपने न्यू की वर्ड देख लिया ना, मतलब समझ लो कि ये भैया हीप पे जा रहा है, हीप पे ये पॉइंट कर रहा है एस टू, किसको पॉइंट कर रहा है भैया, यहाँ पे कुछ वैल्यू होगी उसकी, उसको पॉइंट कर रहा है। अपन ने देख लिया कि अपने क्लास के अंदर आईडी पड़ा हुआ है, नेम पड़ा हुआ है, ठीक है। अपन स्टैटिकली जाते हैं तो अपने को डॉट ऑपरेटर की हेल्प से पढ़ना पड़ता है, ठीक है। अगर अपन डायनेमिक जा रहे हैं तो अपने को यहाँ पे एक एरो दिख रहा है भाई, एरो दिख रहा है ऐसा, S one arrow I D is equal to one zero one. चाहो तो इसको दूसरी आईडी सेट कर सकते हो, वन जीरो टू कर सकते हो, टू जीरो वन कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी, दुनिया भर की आईडीज़ पड़ी हुई हैं। तो अपन ने यहाँ पे एरो फंक्शन यूज़ किया, भैया यहाँ पे एरो क्यों किया, वो डॉट क्यों नहीं किया? यहाँ पे इस तरीके से करते हैं भाई, एरो की जगह तुम इसको ऐसे याद रखो, S two dot I D, ये रेफरेंस है ना भाई, रेफरेंस है ना, तो रेफरेंस आएगा पूरा एस टू का पूरा स्टार डॉट आई डी। इसको शॉर्ट में क्या लिखेंगे, star S two dot I D की जगह अपन लिखते हैं S two arrow I D. आप चाहो star S two dot I D is equal to I D का वैल्यू वन जीरो वन सेट कर सकते हो, या तो आप चाहो एरो की वैल्यू से सेट कर सकते हो। देखो star S two dot I D या S two arrow I D, आप चाहो ये फॉलो कर लो, आप चाहो ये फॉलो कर लो। यहाँ पे वैल्यू डाल देना one zero one, one zero one या वन जीरो टू जो डालना है, एक आध वैल्यू आगे पीछे कर लेना, सेम मत डालना नहीं तो यहाँ पे एरर देगा, ठीक है, चांसेस हो सकते हैं। तो समझ गए ना भाई, या तो एरो फंक्शन यूज़ कर लो या तो फिर स्टार और उसका नाम डॉट आईडी, सेम नेम के लिए भी। इसको आप प्रोग्राम बनाओ, सेम क्लास बनाओ, क्लास के बाद ये डेटा स्टूडेंट बना लो, ठीक है, ऑब्जेक्ट बना लो, देन उसको रन करके देखो, ठीक है। बहुत ही प्यारा तरीके से मेरे ख्याल से मैंने अपने एंड से फुल ऑन दिया। बाकी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना यार कैसा लगा वीडियो, ठीक है। मिलते हैं।